Good morning everyone, welcome back to the channel. So यहाँ पर हम थर्ड अक्टूबर के करंट अफेयर को डिस्कस करेंगे। शुरू करते हैं। यहाँ कुछ क्वेश्चन हैं जो बिहार पुलिस में पूछे गए हैं। अभी थोड़ा सा चेंज ये किया है हम लोगों ने, शॉर्ट न्यूज़ जो करते थे उसकी जगह पर पी वाई क्यूज़ रखे हैं, क्योंकि ये थोड़ा ज़्यादा मुझे लगता है कि हेल्प करेंगे, क्योंकि करंट करंट अफेयर हम डेली पढ़ रहे हैं, उसमें कुछ रिविजन का पार्ट भी होता है। तो अगर एक बार हम क्वेश्चन शुरू करने से पहले पी वाई क्यूज़ देख लेंगे कि अलग अलग एग्जाम में कैसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो फिर वहाँ ज़्यादा हम अवेयर होकर पढ़ सकते हैं करंट अफेयर को, है ना। तो चलिए इसमें देखते हैं। क्वेश्चन है, who was the first chief election commissioner of India? कौन है ये, अच्छे से याद होना चाहिए, सुकुमार सेन है। Eritrea located in which continent? Eritrea African country है, ठीक है। फिर है in which year right to information act implemented? इस एक्ट को 15 जून 2005 में किया गया था इम्प्लीमेंट। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, pro tem speaker appointed by. Pro tem speaker इसको अपॉइंट किया जाता है प्रेसिडेंट के द्वारा। हिंदी में इसे अंतरिम स्पीकर, अंतरिम लोकसभा अध्यक्ष भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, who had given the idea to have a constitution of India? Bharat का कॉन्स्टिट्यूशन होना चाहिए, ये आइडिया सबसे पहले किसने दिया था? एम एन रॉय के द्वारा दिया गया था। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, which continent is called the continent of disparities? Asia continent, जिसमें हमारा भारत भी है, इसको कहा जाता है continent of disparities. Which island is also known as sandwich islands? तो इसका आंसर होगा हवाई आइलैंड्स, इनको बोला जाता है सैंडविच आइलैंड्स। और फिर लास्ट क्वेश्चन है, torch relay process was started from which Olympic event? तो ये 1936 में बर्लिन से स्टार्ट की गई थी torch relay process Olympic event में, ठीक है। ओलंपिक जो खेलते हैं उसमें हम देखते हैं ना टॉर्च रिले, उसकी बात की जा रही है। तो यहाँ पर ये आंसर्स भी मेंशन है, पीडीएफ मिलेगी तो आराम से इनको पढ़िएगा बाद में। क्वेश्चंस की बात करते हैं अब आज के। When is World Habitat Day celebrated every year? इस दिन को इस बार सेलिब्रेट किया 2 अक्टूबर को किया गया। वैसे इसकी डेट ये नहीं है, वर्ल्ड हैबिटेट डे अक्टूबर के फर्स्ट मंडे को सेलिब्रेट किया जाता है। अब क्योंकि 2 अक्टूबर को ये पड़ा है तो इसलिए इसी दिन इसको सेलिब्रेट किया गया। इसके अलावा तो 2 अक्टूबर को गांधी जयंती होती है, लाल बहादुर शास्त्री जी की बर्थ एनिवर्सरी है, और international day of non violence भी उस दिन सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। और कल के दिन ही वर्ल्ड हैबिटेट डे को भी सेलिब्रेट किया गया। इस बार होस्ट कंट्री कौन थी ग्लोबल ऑब्जर्वेशंस, ग्लोबल ऑब्जर्वे ऑब्जर्वेंस के लिए? इस बार होस्ट कंट्री कौन थी ग्लोबल ऑब्जर्वेंस के लिए? अजरबैजान थी। ये थीम रखी गई है resilient urban economies, cities as drivers of growth and recovery.
Mohamed Muizzu elected as the new president of which country? तो ये जो है मालदीव्स के नए प्रेसिडेंट के तौर पर अपॉइंट हुए हैं। इब्राहिम मोहम्मद सोली इनसे पहले थे मालदीव्स के प्रेसिडेंट, अब ये बन गए हैं। मालदीव्स की कैपिटल है माले, स्मॉलेस्ट कंट्री है एशिया में, सेकंड लीस्ट पॉपुलस कंट्री है एशिया की, और ये सार्क की, यूएन की, कॉमनवेल्थ नेशंस की, नैम की और ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन, इन सभी ग्रुपिंग्स की, इन सभी ऑर्गेनाइजेशंस की मेंबर है। और मालदीव्स से मिनिकॉय और मालदीव्स, मतलब मिनिकॉय और मालदीव्स को सेपरेट करने वाले चैनल को एट्थ डिग्री चैनल कहा जाता है। यहाँ पर पीएम और प्रेसिडेंट कुछ रिवाइज कर लेते हैं रिसेंट के। तो सिंगापुर के नए प्रेसिडेंट बने हैं थर्मन शनमुगरत्नम। हुन मानेत कंबोडिया के नए पीएम बने हैं। पेटरी ओरपो फिनलैंड के पीएम बने हैं। अनवर उल हक काकर ये केयर टेकर पीएम बने हैं पाकिस्तान के। फ्रैंक वॉल्टर स्टीनर जर्मनी के प्रेसिडेंट हैं। क्रिस हिपकिंस पीएम हैं न्यूजीलैंड के। ऋषि सुनाक यूके के पीएम हैं। पुष्प कमल दहल नेपाल के पीएम हैं। दिनेश गुणवर्धने श्रीलंका के पीएम हैं। फूमियो किशिदा जापान के पीएम हैं और एंथनी एल्बनीज ऑस्ट्रेलिया के नए पीएम बने हैं। Who won the Nobel Prize for medicine in 2023? तो अगेन एक नया टॉपिक याद करने के लिए रेडी हो गया है नोबेल प्राइज़ का, जो हमेशा पूछा ही जाता है। तो मेडिसिन के लिए नोबेल प्राइज़ 2023 में ये मिला है कैटलिन कैरिको और ड्रू वीसमैन, ये दोनों ही पर्सन्स को मिला है मेडिसिन के लिए नोबेल प्राइज़। कैटलिन हंगरी से बिलोंग करते हैं, ड्रू यूएसए से बिलोंग करते हैं। और इनको क्यों दिया गया है? इनकी डिस्कवरीज के लिए concerning nucleoside base modifications that enabled the development of effective mRNA vaccines against COVID nineteen. और लास्ट ईयर का नोबेल प्राइज़ मेडिसिन के लिए स्वांते पाबो को दिया गया था। ये लास्ट ईयर के विनर्स हैं सारे, इनको रिवाइज कर लेते हैं एक बार। तो वो फिजिक्स में नोबेल प्राइज़ मिला है Alain Aspect, John F Clauser और एंटन ज़िलिंगर को 2022 में मिला था, ठीक है। केमिस्ट्री में मिला था Carolyn R Bertozzi, Morten Meldal, K Barry Sharpless. फिर फिजियोलॉजी या फिर मेडिसिन का मिला था स्वांते पाबो को, ये स्वीडन से बिलोंग करते हैं। लिटरेचर में नोबेल प्राइज़ एनी अर्नॉक्स को मिला था, ये फ्रेंच ऑथर हैं। नोबेल पीस प्राइज़ मिला था एलेस बियालस्की को। मेमोरियल एक ऑर्गेनाइजेशन है और सेंटर फॉर सिविल लिबर्टीज़ ये भी एक ऑर्गेनाइजेशन है। इकोनॉमिक्स में नोबेल प्राइज़ मिला था Ben S Bernanke, Douglas W Diamond और फिलिप एच डिबविक को। Indian men's badminton team wins which medal at the Asian Games 2023? तो इंडिया, इंडियन मेन की बैडमिंटन टीम के द्वारा जीता गया इसमें सिल्वर मेडल, ठीक है। ये गलत है, यहाँ पर बी आएगा आंसर। पहली बार इंडिया के द्वारा सिल्वर मेडल जीता गया है एशियन गेम्स में। और गोल्ड किसने जीता? चाइनीज़ टीम ने जीता है। फिर इंडियन टीम में जो सिंगल्स में थे मिथुन, आ, मंजूनाथ, लक्ष्य सेन और किदाम्बी श्रीकांत ये प्लेयर्स ने सिंगल्स में खेला और डबल्स में सात्विक साईराज रंकी रेड्डी एंड चिराग शेट्टी, साई प्रतीक और ध्रुव कपिला इनके द्वारा डबल्स में खेला गया। ठीक है, तो याद रखना है Indian men's badminton team silver medal gold जीता है चाइनीज़ टीम ने। अब बहुत दिनों से हमने ये रिवाइज नहीं किया है तो कर लेते हैं। एशियन गेम्स 2023 जो हो रहे हैं इसके मैस्कॉट क्या क्या हैं, तो चेन चेन, कॉन्ग कॉन्ग और लियान लियान। ठीक है, चाइना के द्वारा होस्ट किया जा रहा है। फिफ्थ खेलो इंडिया यूथ गेम्स का मैस्कॉट आशा चीता रखा गया था और मोगली रखा गया था। एमपी में ये गेम्स हुए थे। फिर है third Khelo India university games UP में हुए थे, इसमें मैस्कॉट था जीतू, एक स्वैम्प डियर का नाम था ये। Third Khelo India winter games Jammu Kashmir में हुए और स्नो लेपर्ड इसका मैस्कॉट था। फर्स्ट जनजातीय खेल महोत्सव ओडिशा में होस्ट किए गए और भीमा इसका रखा गया था mascot. Thirty seventh national games Goa में हुए और मोगा, इंडियन बाइसन का एक नाम है मोगा, ये नाम रखा गया था, ये इसका मैस्कॉट था। फिर 2023 IBA women world boxing championship New Delhi में हुई और वीरा चीता इसका मैस्कॉट था। नेक्स्ट आता है FIFA women's world cup Australia और न्यूजीलैंड के द्वारा होस्ट किया गया और तेजूनी पेंगुइन का नाम ये मैस्कॉट रखा गया था। और एशियन एथलेटिक्स चैम्पियनशिप थाईलैंड में हुई और द हनुमान इसका मैस्कॉट था। Who is the current chairman of CBDT, Central Board of Direct Taxes, इसके नए करंट चेयरमैन है नितिन गुप्ता, तो ऑप्शन बी करेक्ट होगा। और इनका टेन्योर ना बढ़ा दिया गया है जून 2024 तक के लिए, ठीक है, एक्सटेंड कर दिया गया है, तो यही अब रहने वाले भी हैं। सीबीडीटी एक स्टैट्यूटरी अथॉरिटी है जो कि फंक्शन करती है under the Central Board of Revenue Act 1963 और मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू का ये एक पार्ट है, ये प्रोवाइड करता है input for policy and planning of direct taxes in India. Recent appointment यहाँ देख लेते हैं। दिनेश दसा ये यूपीएससी के नए मेंबर बने हैं, मेंबर बने हैं, ठीक है। चेयरमैन कौन है? मनोज सोनी है। K N Shant Kumar Press Trust of India board के नए चेयरमैन बने हैं। पीएम मोदी के एडवाइज़र अमित खरे हैं, इनको रीअपॉइंट कर दिया गया है। फिर CEO of Penguin Random House ये है Nihar Malviya. Digital infrastructure providers association के चेयरमैन धनंजय जोशी हैं। फिर vice chairman of digital infrastructure provider association Sandeep Girotra बने हैं। और पहली women army surgeon in para commando ये हैं Payal Chhabra. In which state will AYUSH board be form be formed? AYUSH board को फॉर्म किया जाएगा उत्तर प्रदेश में। ये बोर्ड किस लिए फॉर्म किया जाएगा? मैनेजमेंट ऑफ इंस्टीट्यूशंस, जो भी Ayurveda, Unani, homeopathy, Siddha, naturopathy naturopathy and yoga practices, इन सभी से रिलेटेड जो भी इंस्टीट्यूशन है उनके मैनेजमेंट के लिए आयुष बोर्ड बनाया जाएगा। और साथ में इन मेथड से रिलेटेड जो भी डॉक्टर हैं उनको अपना रजिस्ट्रेशन करवाना है तो वो भी आयुष बोर्ड के ज़रिए हो सकेगा। तो यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ के द्वारा ये बोला गया है कि अब यूपी में आयुष बोर्ड का गठन किया जाएगा।
Recently foundation stone for Akashvani Dahod FM relay station project in which state? तो ये तो हमने रिपीट हो गया ना, कल भी देखा था, गुजरात में Akashvani Dahod FM relay station project का फाउंडेशन स्टोन पीएम मोदी के द्वारा रखा गया है। यहाँ पर पीएम मोदी कई बार न्यूज़ में रहते हैं क्योंकि प्रधानमंत्री ऑफ कोर्स रहेंगे ही। तो इनके द्वारा कुछ चीज़ें जो लॉन्च की गई हैं या फाउंडेशन स्टोन रखी गई है उनको देख लेते हैं। पहला तो यही है, हमने देखा अभी। फिर नेक्स्ट है संकल्प सप्ताह, हमने देखा था ना, प्रोग्राम फॉर एस्पिरेशनल ब्लॉक्स, इसको नई दिल्ली से लॉन्च किया है इन्होंने। फिर इसके अलावा इंटरनेशनल लॉयर्स कॉन्फ्रेंस नई दिल्ली में इनॉग्रेट की गई। लॉर्ड शिवा थीम्ड स्टेडियम वाराणसी में बनेगा, तो इसका फाउंडेशन स्टोन तो इसका फाउंडेशन स्टोन रखा गया है पीएम मोदी के द्वारा। संत रविदास टेम्पल एमपी में इसका फाउंडेशन स्टोन इन्होंने रखा। भारतीय वस्त्र एवं शिल्प कोष ई पोर्टल इसको लॉन्च किया है और urea gold in Rajasthan launch किया गया है पीएम मोदी के द्वारा। Which bank has partnered with Sahi Bandhu to launch door step gold loan facility called K B L Swarna Bandhu? K B L Swarna Bandhu इसको लॉन्च किया है। ये door step gold loan facility है। गोल्ड लोन मिलता है ना, सोने पर लोन मिलता है, वो वाले सोने पर नहीं, गोल्ड वाले सोने पर। तो ये डोर स्टेप प्रोवाइड किया जाएगा के बी एल स्वर्ण बंधु के तहत। कर्नाटका बैंक के द्वारा ये किया गया है और इसने साही बंधु के साथ में पार्टनरशिप की है इसके लिए। ठीक है, तो ये कीवर्ड्स याद रखिएगा। डोर स्टेप गोल्ड लोन है, के बी एल स्वर्ण बंधु इसका नाम है, साही बंधु के साथ में पार्टनरशिप की है कर्नाटका बैंक ने। बस इतनी चीज़ें याद रखनी है। ठीक है, कर्नाटका बैंक की चीज़ें यहाँ देख लें तो एटीन फेब 1924 में इस्टेब्लिश हुआ था, मैंगलोर कर्नाटक में इसका हेडक्वार्टर है। एमडी और सीईओ हैं कृष्णन हरिहरा शर्मा और टैगलाइन है इस बैंक की your family bank across India. Which country seeks reinstatement in UN Human Rights Council one year after removal? तो आपको पता होगा रशिया को बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन से निकाल दिया गया था, तो यह रशिया ही इसका आंसर है। इसको यूएन ह्यूमन राइट काउंसिल से निकाल दिया गया था और एक साल बाद अब रशिया चाहता है कि वापस उसमें अब इसको एंट्री मिल जाए। ठीक है, तो वो देख रहा है कि किस तरह से रीजॉइन किया जा सकता है इसको। अप्रैल 2022 में रशिया को बाहर निकाल दिया गया था इससे, वही रशिया यूक्रेन वॉर के वजह से। अब यूएनएचआरसी की कुछ चीज़ें याद रखिएगा। फिफ्टींथ मार्च 2006 को स्टेब्लिश हुआ था, हेडक्वार्टर है जेनेवा स्विट्ज़रलैंड में और प्रेसिडेंट है इसके वेक्लेव बालिक। अब लास्ट में एक क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, when is International Day of Non Violence celebrated every year? Second September, second November, second December या फिर नन? आंसर करना है इसका कमेंट बॉक्स में और इसी के साथ वीडियो का होता है end. Thank you so much for watching the video. जय हिंद।